नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. दिल्ली में वो हुआ जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी, मतलब बिल्कुल पूरी तरीके से अप्रत्याशित ऐलान करते हुए दिल्ली के मौजूदा मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि मैं दो दिन बाद अपनी कुर्सी से, अपने पद से इस्तीफा दे दूंगा। विधायक दल की बैठक होगी दो दिन के बाद जिसमें अरविंद केजरीवाल इस्तीफा देंगे, लेकिन उसके बाद क्या होगा? क्या आप में घमासान मचेगा कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, या फिर आप में बगावत होगी, आप में टूट होगी? बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन एक सवाल यह भी है कि क्या केजरीवाल के इस फैसले से bjp दिल्ली में सरकार बना सकती है? जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल की जो छवि है उस पर डेंट पड़ा है जब से वो जेल में गए हैं, लोगों को लगने लगा है वाकई में अरविंद केजरीवाल इस शराब घोटाले में शामिल हो सकते हैं जिसके उन पर आरोप लगे। जनता के बीच जब हम भी जाते हैं तो अरविंद केजरीवाल के बारे में जो कुछ सुनने को मिलता है उससे यह जरूर लगता है कि 2025 में जो विधानसभा चुनाव दिल्ली में होने वाले हैं उसमें अरविंद केजरीवाल चौथी बार रिपीट नहीं करने वाले। तो क्या ये सेंटीमेंट्स खेलने, सेंटीमेंट्स के साथ लोगों के खेलने के लिए अरविंद केजरीवाल ने यह फैसला लिया है? और फैसला लिया तो लिया, लेकिन साथ ही यह भी कह दिया कि manish sisodia जो दिल्ली के डिप्टी सीएम रहे हैं, उन्हें अब तक ना तो गौर करिएगा, उन्हें ना तो अब तक उनके डिप्टी सीएम पद वापस दिया गया और ना ही अब जब अपने इस्तीफे का ऐलान किया तो कहा कि manish sisodia को वापस से या फिर manish sisodia को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री कोई ऐसा नाम होगा जिसकी आशा शायद bjp की तरह अरविंद केजरीवाल भी चौंकाने वाले हैं। तो अब लोग ऐसे सवाल कर रहे हैं कि जिस तरीके से उनके पुराने साथी, वो अन्ना हजारे हों, प्रशांत भूषण हों या फिर योगेंद्र यादव हों, इन्हीं की तरह इन्हीं की तरह जिस तरीके से वहां गद्दारी हुई, इसी तरीके से अब manish sisodia को भी निपटा दिया गया है अरविंद केजरीवाल के द्वारा। क्योंकि अगर अरविंद केजरीवाल के बाद कोई फेमस नेता, लोकप्रिय नेता आम आदमी पार्टी के भीतर था तो वो manish sisodia ही थे, लेकिन ना तो उन्हें उनका पद लौटाया गया डिप्टी सीएम का और ना ही अब मुख्यमंत्री बनाने का उन्हें सीधे तौर पर ऐलान किया गया, बल्कि इनकार कर दिया गया कि manish sisodia मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे। तो क्या गद्दारी manish sisodia के साथ भी अरविंद केजरीवाल ने कर दी है? ये सवाल लोग पूछ रहे हैं, आम जनमानस में इस सवाल की लगातार चर्चा हो रही है। इस सवाल पर आप क्या सोचते हैं, जवाब जरूर दीजिएगा। और जाते जाते सुनिए अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफे का ऐलान करते वक्त क्या कुछ कहा।
महाराष्ट्र के साथ कराए जाएं, तुरंत कराए जाएं चुनाव।
और जब तक आपका फैसला नहीं आएगा तब तक मैं जिम्मेदारी नहीं संभालूंगा। और मैं जब तक चुनाव नहीं होते, मैं अब मैंने जैसे बताया दो दिन के बाद मैं अपना इस्तीफा दूंगा। जब तक चुनाव नहीं होते तब तक मेरी जगह आम आदमी पार्टी से कोई और मुख्यमंत्री बनेगा। अगले दो तीन दिन के अंदर विधायक दल की मीटिंग होगी और विधायक दल की मीटिंग में अगले मुख्यमंत्री के नाम का तय किया जाएगा। मैं मनीष जी से बात कर रहा था, जो पीड़ा मेरे मन में है वो पीड़ा मनीष जी के मन में भी है। इनके, इनके लिए भी वही सब कहा गया है जो मेरे लिए कहा गया है। मनीष जी का भी कहना है कि ये दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री और मंत्री का पद तभी संभालेंगे जब दिल्ली की जनता कहेगी कि manish sisodia ईमानदार है। तो मैं और manish sisodia, हम दोनों, हम दोनों का फैसला आपके हाथ में है, जनता के हाथ में है। हम दोनों जनता की अदालत में जा रहे हैं, गली-गली जाएंगे, जनता के बीच में जाएंगे और उनसे पूछेंगे, अगर जनता कहेगी ईमानदार है तो हम आके इसकी कुर्सी पे बैठेंगे। 2020 में आया था मैं, 2020 में मैंने कहा था, मैंने अगर काम किया हो तो मेरे को वोट देना और काम नहीं किया हो तो वोट मत देना। कहा था कि नहीं कहा था? आज मैं आपके बीच में आया हूं, मैं कह रहा हूं अगर मैं ईमानदार हूं तो वोट देना, अगर मैं बेईमान हूं तो वोट मत देना, बिल्कुल मत देना। भारत माता की, भारत माता की।
तो जिस तरीके से manish sisodia को साइडलाइन किया गया, अरविंद केजरीवाल की छवि पर भ्रष्टाचार का बहुत बड़ा डेंट फिलहाल तक तो लगा ही हुआ है, जब तक कोर्ट से बरी नहीं होते हैं। तो क्या इस बीच bjp कुछ खेल करने वाली है? क्योंकि दिल्ली में अब जो केंद्रीय मंत्री पूर्व में, पूर्व की सरकार में bjp की केंद्रीय मंत्री रही स्मृति ईरानी है, वो दिल्ली में इस वक्त काफी एक्टिव हैं और कहा ऐसा जा रहा है कि दिल्ली के रण में 2025 में मोदी स्मृति ईरानी को उतार सकते हैं। तो क्या स्मृति ईरानी वो हथियार हैं मोदी का या bjp का जो दिल्ली में विधानसभा 2025 के चुनाव में सरकार बनाने वाली हैं? दोनों सवाल पर क्या कुछ आपकी राय कमेंट कर जरूर बताइएगा। नमस्कार।